Hello everyone, welcome back to Indian simple kitchen. Indian simple kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको टमाटर वाली दाल बनाना सिखाऊंगी गाइस, क्योंकि सिंपल तरीके से बनने वाले दाल को अगर आप खाकर बोर हो चुके हैं तो इस दाल को अपने घर पे ज़रूर ट्राई करें। ये टमाटर वाली दाल आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। खाने का जायका बिल्कुल दो गुना बढ़ जाने वाला है इस दाल के साथ में। तो चलिए चलते हैं अपने किचन की तरफ और जानते हैं इस प्यारी सी और टेस्टी सी recipe का राज। तो बिल्कुल सिंपल तरीके से बनने वाले इस टमाटर वाली दाल को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे तीन तरह की दाल ले लिए हैं। मैंने यहाँ पे अरहर की दाल और मसूर और मूंग ले लिया है। आप चाहें तो इसके अलावा और भी कोई दाल को शामिल कर सकते हैं। और इसी के साथ मैंने यहाँ पे एक बड़े साइज़ का टमाटर ले लिया है जिसे काट लिया है। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं बना लेना। तो सबसे पहले मैंने गैस पर रख दिया है कुकर। तो दाल को जो है मैंने वॉश कर लिया है। तो बिल्कुल जिस तरीके से नॉर्मली हम दाल बनाते हैं तो उसी तरीके से हमें इसे कुकर में डाल देना है। तो दाल को मैंने कुकर में डाल दिया है और अब इसमें मैं पानी डाल दूँगी। तो मैंने इसमें पानी डाल दिया है। दाल को डूबने से ज़्यादा आपको इसमें पानी डालना है। आपकी दाल की थिकनेस कितनी होनी चाहिए आपके ऊपर डिपेंड करता है, बट दाल जो है उसे ज़्यादा पतला ना करें। तो मैंने इसमें वन टीस्पून हल्दी डाल दिया है, वन टीस्पून नमक डाल दिया है। नमक जो है वो टेस्ट के अकॉर्डिंग ही होगा। तो मैंने इसमें टमाटर को डाल दिया है। अब हमें इसे कुछ भी नहीं करना है, इसमें थोड़ा सा सरसों का तेल डाल देना है। तो वन टेबल स्पून मैंने इसमें सरसों का तेल डाल दिया है, जिससे इसका टेस्ट और भी अच्छा आ जाएगा। और जब इसकी सीटी आएगी तो ये बिल्कुल भी ऊपर नहीं आएगा, यानी कि कुकर से बाहर नहीं आएगा। तो दाल जो है वो रेडी हो चुका है। चार से पाँच सीटी आने के बाद में मैंने गैस को ऑफ़ कर दिया है। तो देखिए, आप देख सकते हैं गाइस कि दाल जो है वो काफ़ी अच्छे तरीके से तैयार हो चुका है और टमाटर जो है वो भी मेल्ट हो चुका है, गल चुका है अच्छे तरीके से। तो चलिए दाल को किसी दूसरे बर्तन में शिफ्ट कर देते हैं। तो मैंने इसे दूसरे बर्तन में शिफ्ट कर दिया है। दाल की थिकनेस आप देख सकते हैं गाइस। तो अब हमें इसका तड़का तैयार कर लेना है। तड़के के लिए मैंने यहाँ पे प्याज, लहसुन, लाल मिर्च और करी पत्ता ले लिया है। तो चलिए पैन को गर्म हो जाने देते हैं। तो पैन हमारा गर्म हो चुका है। मैंने इसमें सरसों का तेल डाल दिया है। अब मैं इसमें सबसे पहले मिर्च को डाल दूँगी। मिर्च को, मिर्च के साथ में मैं यहाँ पे लहसुन को भी डाल दूँगी। लहसुन की कलियों में मैंने दो लहसुन की कलियाँ ले ली हैं, जिससे बिल्कुल छोटा-छोटा काट लिया है।
तो सबसे पहले हमें इसे भून लेना है, इसका कलर चेंज हो जाने तक। तो आप देख सकते हैं लहसुन और लाल मिर्च का कलर चेंज हो चुका है। अब मैंने इसमें प्याज और करी पत्ता को ऐड कर दिया है। अब हमें इसका कलर चेंज हो जाने तक इसे फ्राई कर लेना है। तो तड़का हमारा तैयार हो चुका है। मैंने इसे दाल में डाल दिया है गाइस। काफ़ी गर्मा गर्म हमारा जो दाल है वो रेडी हो चुका है। तो चलिए तड़के को दाल के साथ में मैंने मिक्स कर दिया है। आप देख सकते हैं दाल जो है वो काफ़ी आसान तरीके से तैयार हो गया है। तो मैंने इसे सर्व कर दिया है। काफ़ी गर्मा गर्म हमारी Tamatar wali daal तैयार हो चुकी है गाइस। बिल्कुल सिंपल तरीके से बनने वाली दाल की जगह में इस दाल को बना कर देखें, आपके खाने का जो जायका है वो बिल्कुल चेंज हो जाएगा। इस दाल के साथ में काफ़ी टेस्टी लगता है और बनने में भी काफ़ी आसान है। तो बिल्कुल इसकी थिकनेस इतनी ही रहने दें, इससे ज़्यादा दाल को पतला ना करें, नहीं तो ये खाने में उतना अच्छा नहीं लगेगा। तो घर पे इसे ज़रूर ट्राई करें, ज़रूर बनाएं, ज़रूर खाएं, ज़रूर इंजॉय करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपने इसे किस तरीके से बनाया है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस ज़रूर करें, जिससे आपको मेरे हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन बहुत ईज़िली मिल जाएगी। तो मिलती हूँ आपके साथ में ऐसी ही आसान सी और बिल्कुल घरेलू सी recipe को लेकर के। Till then bye bye guys.